तो हाय गाइस हम आ गए हैं वापस एक और अमेजिंग से वीडियो के साथ। और गाइस आज कुछ अलग होने वाला है। मैं आपको मिलाने वाला हूँ मेरे बचपन से मेरा चाइल्डहुड कि मेरे चाइल्डहुड में beyblade कैसा था। और गाइस कैसे हम लोगों ने बेब्लेड्स के साथ खेला अपने चाइल्डहुड में। तो यस गाइस आज मैं अपने चाइल्डहुड का beyblade रिवील करने वाला हूँ। तो अपनी कुर्सी की पेटी बाँध दीजिए, क्योंकि ये प्लेन उड़ने वाला है गाइस तो गाइस ये हो गई सारी बकवास। मैं इसको फटाक से खोल देता हूँ। तो ये रहा। तो गाइस ये वो बेब्लेड्स हैं मतलब ये एग्जैक्ट सेम beyblade नहीं है जो मैंने एज अ किड यूज किया था, लेकिन हाँ काफी हद तक क्लोज है। उस पर मैं अभी आता हूँ तो मैं फटाक से इनको निकाल लेता हूँ गाइस। तो गाइस इन बेब्लेड्स को ढूँढने में बहुत मुश्किल हुई मुझे, और गाइस ये बहुत मुश्किल के बाद मिले क्योंकि इनका प्रोडक्शन अब होता नहीं है, तो इनको ढूंढना ऑलमोस्ट क्लोज टू इम्पॉसिबल था। बट गाइस जो एक बेट्यूबर है बेलॉगर, उनकी हेल्प की वजह से ये हमको मिल गए फाइनली। और गाइस ये एग्जैक्ट वर्जन नहीं है जो मैंने एज अ किड यूज किया हुआ है। तो गाइस इससे पहले इस पर बात करें, मैं रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि अगर आप इस चैनल पे नए हो तो फटाक से वो लाल वाला बटन दबाओ और सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करो ताकि ऐसे अमेजिंग वीडियोस डेली देख सको। तो गाइस ये जो बेस हैं आप देख सकते हो, पास में क्लोजअप करके दिखा दूं कितने छोटे और कितने मजेदार लग रहे हैं। और गाइस बचपन में यही बेस अवेलेबल थे, तो ये एग्जैक्ट वर्जन नहीं अवेलेबल था, ये काफी बाद में आया ये वाला वर्जन। तो गाइस जो मेरे टाइम पे वर्जन अवेलेबल था उसमें ये ये अटैक रिंग जो बाहर मेटल का निकला हुआ ये नहीं होता था, एक सिंपल सा छोटा सा beyblade होता था। और ये जो लॉन्चर थे ऐसे एलआर टाइप का लॉन्चर नहीं होता था, जो गाइस ओजी बेब्लेड्स का लॉन्चर आता है एग्जैक्टली उसका मिनी रेप्लिका होता था। तो वो बेस आते थे गाइस दो रुपए, पांच रुपए, दस रुपए के, उनसे मैंने खेला है अपने टाइम पे। और गाइस हमारे पास कभी इतने पैसे थे नहीं कि फन स्कूल का beyblade अफोर्ड कर सकें, तो यही था बचपन में जो था। और गाइस अब अपने खुद के पैसे होते हैं तो अब परचेस कर लेता हूँ, वरना बचपन में मैंने कभी फन स्कूल के beyblade से ना खेला, ना मेरे पास था कभी। और गाइस अगर मेरे पास पैसे होते भी उस टाइम तो मेरे आसपास कोई ऐसी जगह नहीं थी कि जहां मैं जाके परचेस कर सकूं, और मुझे पता भी नहीं था फन स्कूल के beyblade मिलते कहाँ। मेरे नियर बाई जितनी भी शॉप्स थी वहां पे कहीं नहीं मिलते थे, तो ओरिजिनल beyblade का तो सवाल ही नहीं उठता था। तो गाइस मुझे सबका नहीं पता, बट मुझे मेरा पता है कि मैं मैंने बचपन में इन्हीं बेब्लेड्स के साथ खेला है। और ये एग्जैक्ट वर्जन नहीं था, तो ऑब्वियसली जैसा मैंने बताया इसका पुराना वाला वर्जन, तो उसके साथ खेला है और गाइस काफी मजा आया। और वहीं से मैं बेब्लेड्स को अच्छे से जानता हूँ। ऑब्वियसली ये नए वर्जन है तो I think ये दो हज़ार आठ दो हज़ार दस के आसपास आए थे, और इन वालों का क्वालिटी उतना अच्छा नहीं थी जो मेरे टाइम पे आते थे। वहाँ ये बेस पूरा मेटल का होता था और ये ये ऊपर वाली लेयर शायद प्लास्टिक की होती थी, लेकिन गाइस काफी वेल कंस्ट्रक्टेड होते थे और इनका क्वालिटी कुछ खास नहीं। खैर कोई बात नहीं गाइस, चलो ये तो होता ही रहता है। लेकिन गाइस यही मिलना बहुत मुश्किल था, इतनी मुश्किल से मुझे ही मिले। तो गाइस उसके लिए thanks to बेलॉगर जिन्होंने हेल्प की ये ढूंढने में। तो यस गाइस, तो अब क्या करते हैं यार, फटाक से स्टेडियम लाते हैं, एक टेस्ट पिन तो बनता ही है, और ये यार बचपन याद दिला देते हैं, मजा आ जाता है देख के। तो चलो गाइस मैं फटाक से स्टेडियम लाता हूँ। तो ओके गाइस अपना स्टेडियम आ गया है, तो फटाक से एक टेस्ट पिन और टेस्ट बैटल तो बनता है। चलो मैं पहले एक टेस्ट पिन कर लेता हूँ। और गाइस ये बैटल वैटल करने के पर्पज से मैंने खरीदे नहीं है, लेकिन इस वीडियो के लिए एक बैटल तो बनती ही है। तो गाइस करते हैं एक test spin, three two one let it rip.
और गाइस अग्रेशन काफ़ी ज़्यादा है, मे भी हो सकता है स्टेडियम के स्लोप की वजह से, और काफ़ी छोटा beyblade है स्टेडियम के हिसाब से, आप देख सकते हो कितना छोटा है। तो गाइस ये तो मेमोरीज वापस ला देता है, क्या ही बोलूँ मैं, मेरे पास वर्ड्स नहीं है। और मज़ा आ गया यार ये बचपन वापस देख के। तो गाइस मैं इससे ये प्रमोट नहीं कर रहा हूँ कि आप जाके इनको ख़रीदने लग जाओ या ढूंढने लग जाओ, क्योंकि ये मिलने नहीं वाले इतनी आसानी से। और अगर आपके आसपास के एरिया में मिल जाते हैं तो आप ले सकते हो। और ठीक है, मतलब 20-30 रुपए के ही मिलने चाहिए आज की डेट में। खैर कोई नहीं गाइस, तो एक बैटल भी कर लेते हैं छोटा सा। और आप मुझे बताना कि किसने किसने इन बेस से खेला है guys. Let it rip, let it rip. ओ तो गाइस बैटल होने वाली गजब की, क्योंकि साइज के हिसाब से कुछ ज़्यादा ही तेज घूम रहे हैं और टैकलिंग भी इनका अच्छा खासा है। ओहो, तो काफ़ी मज़ेदार बैटल थी गाइस, और ज़्यादा बैटल करने लायक ये है नहीं तो मैं करना भी नहीं चाहूँगा। बाकी आप देखो ये क्या गजब के दिख रहे हैं गाइस, मज़ा आ जाता है गाइस देख के। तो गाइस ये है मेरे चाइल्डहुड के beyblade, तो मुझे बताने में काफ़ी अच्छा लग रहा है गाइस। और अगर आपने इनसे खेला है तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपने भी इनसे खेला है, और मुझे लगता है काफ़ी लोगों ने खेला होगा। और गाइस असली beyblade जो हमारे बचपन के हैं वो यही है, सच बोलूँ तो, मतलब इनका पुराना वाला वर्जन ऑब्वियसली, और मतलब नई जनरेशन ने हो सकता है इन्हीं के साथ खेला हो, और जो हमारी पुरानी जनरेशन थी मतलब नाइन्टीज़ के जो बच्चे थे उन्होंने इसके पुराने वर्जन से खेला होगा। तो यस गाइस ये काफ़ी मेमोरीज को वापस लाता है और मज़ा आ गया। तो गाइस आज के लिए इतना ही, आप बताना अपने थॉट्स को कमेंट सेक्शन में, और हम आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए स्टे सेफ और हैप्पी ब्लेडिंग।